उत्तिर प्रदेश विफलाल शेरवानी पर सियासत चल रही है और आज यूपी विधान सभाव में बजट पेश किया गया लेकिन उस दोरान समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखलेश यादो समेथ तमाम जो समाजवादी पार्टी के विधायक थे वो शिरकत करने के लिए काली शेरवानी में विधान सभा पहुँचे अखलेश यादो से जब इसके बारे में सवाल किया गया तो बड़ी साफ गोई से कहा कि जब विपक्ष के पास कुछ नहीं तो कम से कम अच्छे कपड़े तो पहनी सकते हैं इस पर अखलेश से चुठके लेते हुए यूपी के अल्व संखेक मामलो के मंतरी पूर्व मंतरी मौसिन रजा ने कहा कम से कम संसकार तो आया अखलेश यादो ने कहा कुछ काम नहीं है तो कम से कम बेटर है कि आप अच्छे कपड़े पहन ले और उधर संसकार सीख लिए ये कहना है मौसिन रजा का तस्वीर आपको दिखा रहे है काली शेरवानी में अखलेश यादो और समाजवादी पार्टी के जो तमाम विधायक हैं जो चुने हुए विधायक हैं वो यहाँ पर नजर आए और इसी बीश में अखलेश यादो की तरफ से ये टिपड़ी की गई कहा गया अच्छे तो हम पहनी सकते हैं एक नयापन है जैसे आज बस आज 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 बढल सद्री से आगाए कंभी पोशाख यह पेहन कि अभी तक नहीं अब ऑजिट करिया अक्छा नहीं बढलेवा आज खबर शेरवानी नहीं ये बजट है लगणा बजट महीं बताएंगी आप अब अब यहां पर तस्वीर है आज हम लोग पहन किया हैं और यार तो यहाँ पर यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं देखें कई जो नेता हैं वो यहाँ पर शेरवानी में नजर आ रहे हैं और अकलेश यादो यहाँ पर हैं और इन तस्वीरों को लेकर अकलेश यादो और उनकी टीम की तरफ से बार-बार का जा रहा है कि पहले से पहनते आजम खान की पसंदीदा पोशाक काली शेरवानी रही है लहाजा ये भी मैसेज हो सकता है हला कि जब ये सवाल पूछा गया तो अखले श्यादों ने इस पर खुल कर कुछ कहा नहीं तो ऐसे में ये अटकले ही हैं लेकिन संकेत और संदेश स्यासत में हर चीज़ के होते हैं लहाजा इसके भी संकेत जो हैं वो निकाले जा रहे हैं और ऐसे में संकेत शेरवानी क्योंकि अक्सर मुस्लिम कमिनिटी में देखा गया है कि शेरवानी जो है वहाँ पर बड़े चाव से पहनी जाती है पसंदीदा पोशाकों में से है और ऐसे में एक मेसेज जो है वो लेकिन अकलेश ने ऐसी किसी बात पर हामी नहीं भरी जब उनसे सवाल पूछे गई है सारे और सिर्फ इतना कहा कि पहले से पहनते आए हैं उनके विधायकों ने हाला कि जरूर कहा कि उपर से कहा गया था और उसके बाद नयापन नये लुक में आए अकलेश ने भी कहा कि इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं और स्पी के तमाम विधायक काली शेरवानी में विधान सभा पहुचे और इसको लेकर चर्चा जो है हो गई है बजट आज पेश किया गया सबसे लंबा बजट जो था वो यहां देखने को मिला लेकिन इन सब के बीश में अकलेश याद तो ऐसे में इसके माइने जो हैं वो निकाले जा रहे हैं कि शायद अखलेश यादो वो टीम की तरब से कहा गया होगा बाकि विधायकों को कि आप आज इस तरह के गेट अप में आएए इसके माइने आप अपने अपने तरीके से निकाल सकते हैं